Hello students, welcome to concept videos on physics on fingertips. Our topic is required excess force to lift a needle from the liquid surface. तो देखिए यहाँ पर एक निडल दे रखी है, ये एक लिक्विड सरफेस पर क्या कर रखी है, फ्लोट कर रखी है। तो उस कंडीशन में हमें बताना है कि इसको ऊपर की ओर उठाने के लिए कितना हमें फोर्स लगाना पड़ेगा। तो देखिए इसका लेंथ एल बताया गया, अगर लेंथ इसका एल है और Surface Tension हम टी मान ले तो हमें एफ फोर्स रिक्वायर्ड होगा इसको ऊपर की ओर उठाने के लिए। तो देखिए यहाँ पर लिक्विड की सरफेस यहाँ कांटेक्ट में होगा तो यहाँ T into L surface tension के कारण फोर्स लगेगा और इधर के कनेक्शन के कारण इधर की ओर फोर्स लगेगा T into L. So total net force vertically downward कितना हो गया, T L plus T L two T L. So required force कितना होगा, required force, so required force हुआ T into L plus T into L equals to F required, यानी टू टी एल हमारे पास एफ रिक्वायर्ड का वैल्यू आ जाएगा।